इस्रेली सेना ने डंके की चोट पर कह दिया है कि जैसे ही सीसफार खत्म होगा वो गाजा पट्टी और विस्ट बैंक में दस गुना तेजी से अमला करेगा लेकिन इतनी बड़ी धमकी देने के बाद नेतन याहू को फोरण एसास हुआ है कि उसने बहुत भारी गलती कर दी है और इस गलती का फायदा इरान उठा सकता है इसरेल को मिटा देंगे हमास और इरान चार दिन का सीज फायर क्या इसरेल पर भारी पर रहा है दुनिया भर के वार एक्सपोर्ट्स का साफ कहना है कि चार दिन के सीज फायर में हमास को जबरदस्थ हमले करने के लिए फिर से ऑक्सिजन मिल गई है खबरें तो यहां तका रही है कि रूस के वेगनर ब्रुप के कमांडर और लड़ा के भारी हथियारों के साथ हमास के कमांड सेंटर में पहुँच चुके है जबकि चीन ने इस दोरान हमास की सुरंगों में ऐसे खुफिया नेटवाक बना दिये हैं जो इस्रैली टैंकों और पैदल सेना के लिए काल साबित होंगे जबकि दूसरी तरफ हीरान ने हमास को नई तरह की सैकडों में साइलें, लंबी दूरी के रॉकेर और भारी हथियारों की एक बहुत बड़ी खेप गाजा पहुचा दी है दावा तो यहां तक किया गया है कि एरान ने अरब और मुस्लिम देशों को साफ साफ कह दिया है कि हम सीज फायर की आड में इस्रैल के खूनी गुनाहों को रत्ती भर माफ नहीं करेंगे और इस्रैल पर साथ अक्टूबर जैसे दरजनों भी शनहमले होंगे इस वक्त इस्रैल के डेर लाग सैने को राट सो टैंक घाजा पट्रे वेस्ट बैंक में मौजूद हैं खबरें तो यहां तका रही है कि इस्रैल ने सीज फायर पूरा होने से पहले ही हमास के ओपर जबरदस्थ हमले शुरू कर दिये हैं ताकि हमास साथ अक्टूबर जैसा हमला इस्रैल पर ना कर सके जबकि दूसरी तरफ हमास, हेजबुला और हूथी मिलकर इस्रैल पर हमले कर रहे हैं जो साफ साफ संकेत हैं कि ना तो हमास हार रहा है और ना ही हेजबुल्ला और हूथी के लड़ाके इसरेल पर हमला करने से हिचक रहे हैं क्योंकि इरान इस स्वक्त गाजा युद्ध का बॉस बन चुका है यही वज़े है कि इसरेल के प्रधान मंत्री बेनमिन नेतन्याहु ने एक ऐसा बयान दे दिया है जो इसरेल के वजूद से जोड़ गया है इसरेल के हार पर नेतन्याहु का कबूल नामा इस्रेली प्रधानमंत्री बेनमीन नेतन्याहु ने गाजा युद्ध को लेकर इस्रेली मीडिया में बड़ा लेक लिखा है नेतन्याहु ने गाजा युद्ध पर लिखा है कि एरान की शैतानी धोरी बन चुका है हमास नेतन याहू ने दुनिया को जेताओनी थी कि अगर हमास इरान युद जीत गए तो अगला नंबर बाकी देशों का होगा बेनमीन नेतन याहू ने ये भी लिखा है कि हमास ने 7 अक्टूबर को जिस तरह आतंत मचाया वो हमें दिखाता है कि अच्छा भविश्य तभी संभव है जब सब ये दुनिया इन जंगलियों के खिलाफ लड़ेगी नेतन याहू ने अलर्ट करते हुए ये भी लिखा है कि कुछ लोगों को लगता है कि हम आराम से अपनी जिंदगी में रहेंगे और बुराई खत्म हो जाएगी तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है घाजा में अब तक 15,000 के करीब लोग मारे जा चुके हैं इस्रेली सेना और इस्रेली सरकार दोनों ही इस स्वक्त भयंकर प्रेशर में है एक तरफ हमास का पूरी तरह से खत्मा करने का दबाओ इस्रेल की 3,000,000 के सेना पर है तो वहीं दूसरी तरफ इस्रेल की नेतन्याहु सरकार पर अंतराश्रिय दबाओ बढ़ता जा रहा है कि वो अपने हमले बंद करें, जंग को रोकें लेकिन इधर जंग को अंजाम तक पहुँचाने का जुनून इस्रेल पर बहुत भारी पड़ रहा है जबकि दूसरी तरफ इरान के सुप्रीम लीडर अलीख खाम्नेई में इस्रेल को धमकी दे दी है कि इरान घाजा में गिराए गए इस्रेल के एक एक बम और लाशों का पूरा हिसाब इस्रेल से लेगा और इस्रैल को घाजा में खून खराबे की कीमत चुकानी पड़ेगी देखे इरान के सुप्रीम लीडर ने क्या कहा है इरानी सरवोचनेता अली खामनेई ने एक्सपर एक पोस्ट में इस्रैल को घाजा युद्ध परचितावने दी है अली खामनेई ने लिखा है कि घाजा पट्टी में आईडिफ के हमले पर तगड़ा जवाब जरूर मिलेगा घाजा में इसरेल की भीशन बंबारी उस करारी हार के भरबाई नहीं कर पाएगी जिस करारी हार का सामना इसरेल को 7 अब्डूबर को करना पड़ा था इरानी सर्वोच नेधा अली खाम्लेई ने दावे के साथ लिखा है कि इस्रेल अमेरिका के समर्थन के बिना कुछ भी नहीं है और कुछी दिनों में इस्रेल चुप होने को मजबूर हो जाएगा इस्रेल की हार पर नेतन्याहू का कॉबूल नाम है अगर हम आकणों के हिसाब से देखें तो इस्रेल ने उत्तरी घाजा से 11 लाक लोगों को जबरन दक्षुनी घाजा की तरफ भागने को मजबूर कर दिया है जब कि उत्तरी घाजा में मौजूद 35 में से 25 अस्पता इस्रेली हमले में तबाह हो चुके है 24,000 के करीब उत्तरी घाजा की इमार्तों को इस्रेल ने मिसायल और वम धमार्तों से उड़ा दिया है जब कि सवा 2,000,000 के करीब इमार्तें अब रहने लायक नहीं बची है लगभग 10,000 हमास लड़ाके अब तक इस्रेली सेना मारने का दावार दर चुके है लेकिन जबरदस्त प्रिशर में चार दिन का सीज़ फायर इस्रेल की देड़ महीने की रहनक और जीत पर पानी फिर रही है इसलिए इस्रेली सेना के टॉप कमांडरों ने कहना शुरू कर दिया है कि सीज़ फायर के दौरान इस्रेली सेना वीशन हमले की जबरदस्त तयारियां कर रही है इस्रेली सेना के प्रवक्ता रियर एद्मिरल डैनियल हगारी में साफ साफ कहा कि हम सीजवार में हमास पर वीशा हमलेकी तलियारी मेजबे अजरेल को मितादेंगे हमास और इराग बमालך यमाः फोगा, चाल ये श्लीम अपार्खूट वेता हैर्खूट वेता हमुखनות लशलबי המלחमा अबाइम कुछो चाल मुखनीं मुद्रूखीं बेखूल अजिरोत, हमदिनियोत शेलानों ब्रूरा, निफाल कनेगेट कोल इयूम लमदिनत इसराइल अब सबाल उरता है कि अगर इस्राइल सीजवार के दोरान धील, लगातार तीज हमले कर रहा है, तो फिर हमास क्या कर रहा है पश्यमी मीडिया के दावों के मताबि, सीजवार का फायदा हमास के लादेन के नाम से मशूख याया सिंवार को उठाना चाहता है इस्रेल के एक अखबार के दावे के मुताबिक इस्रेल की रक्षा विभाग के अधिकारियों को लगता है कि घाजा में हमास का चीफ याया सिन्वार दक्षणी घाजा पट्टी में मानुई संकट का फायदा उठाने की कोशिश में है इस रणनीती के तहट खान योनस का लादेन कहा जाने वाला याया सिन्वार इस्रेली रक्षपनों पर इतना अंतराश्य दबाव डालना चाहता है कि आगे अपने अभियान को तीज ना कर सके खान योनस ही सिन्वार का मुक्ष कमांड सेंटर है माना जा रहा है कि दबाव में इस्रेली सीन अपिक्षा करित सीमित ऑबरेशन के लिए तयार हो सकती है जिससे हमास को कोई खास नुकसान नहीं होगा इस्रेली अपसरों का मानना है कि सिन्वार युद्ध विराम के बाद जमीनी अभियानों को भिर से शुरू करने में देरी करानी की योजना बनाने में जोर शोर से जुटा है आप कुछ पॉइंट से समझ लीजे हमास का लादें या या सिन्वार उत्तरी गाजा के बचा है दक्षनी गाजा को बचाने पर अब क्यों जोर दे रहा है सीज़ फायर की वज़े से खान योनुस या राफा को निशाना बनाने की बचा है इस्रेली सेना नुसेरा अल भुरायज और दीर अल बलाह जैसे इलाफों पर ही सीमिक हमले कर पा रही है इस्रेली सेना दक्षनी गाजा के गैर मानली अक्षित्रों में सीमिक अवियान चलाने को मत्पूर हो रही है इसका नुक्सा आईडेफ को ये हुरा है के हमास इस्रेल के भीशन हमलों से बच रहा है और हमास का लादे याया सिन्पा एक बद्धिर से दक्षनी गाजा में हमास की सैन्य टाकत को मजबूत करने में जुटा है इस्रेल को मिटा देगे हमास और इरा इस वीडियो में दिखाया गया है के हमास के लड़ाके अचानक तबाख एमार्टों से बाहर निकलकर आरपीजी फायर कर रही है या फिर टैंकों पर सीधे रॉकेटों से रामने कर रही है जब की जमीन पर इस्रेली सेना का एक भीड पैदल सैनिक नहीं दिख रहा है इस्रेली सेना पूरी तरह से या टैंक के अंदर है या फिर किसी वक्तरबंद वहां के अंदर हमास के लड़ाकों से जंग कर रही है हमास के इस खुफिया युद्ध ने इस्रेली सेना के पसीने छोड़ा दिने है चार दिन के सीजफ फायर के बाद जब दुबारा से इस्रेली सेना घाजा शहर और उत्तरी घाजा के बेहद अंदरूनी हिस्सों पर हमला करेगा तो रस्वक्त हमास और ज्यादा खातर हमले इस्रेली सेना पर जरूर करेगा लेकन इस्राइली सेना इबी दावा कर रही है कि सीजवायर कि बाल, हमास कहात मा पुरी तरसे होजा लेकन इस्राइल सेना इबी दावा कर रही है अब्रेकट के सैनिकों ने गुत्तरी घाजा के बश्यम में जबालिया पर भीशन हमला किया जबालिया में आउटपोस्ट सेवनची पर आईडियफ में हमास क्लड़ाकों को मार्थर कपचा कर दिया है